नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग अपने सारे कॉन्सेप्ट्स जो कि प्रायिकता पर आधारित हैं, उनको एक बार दोहरा लें। प्रायिकता यानी कि प्रोबेबिलिटी और इस वीडियो में हम उसके सारे कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अगर हम प्रोबेबिलिटी के फॉर्मूले की बात करते हैं या प्रायिकता के सूत्र की बात करते हैं तो अच्छी बात यह है कि किसी भी घटना ई के लिए हमारे पास प्रोबेबिलिटी का सिर्फ़ एक ही सूत्र है। अभिप्रयोगों की संख्या जिनमें घटना घटित हुई हो, अभिप्रयोगों की कुल संख्या। तो आपको क्या देखना है कि टोटल कितनी बार हमने एक्सपेरिमेंट किया और उसमें से जितनी बार भी एक्सपेरिमेंट ने हमें हमारी घटना जिसकी हम प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं वो दी तो उन दोनों का हम अनुपात अगर ले लेंगे इस क्रम में तो हमें मिल जाएगी प्रायिकता। इसके बाद हमने ये देखा कि अगर हमारे पास कोई भी घटना घटित होती है तो उसकी प्रायिकता जो है वो शून्य और एक के बीच में ही आएगी। अगर वो शून्य आ रही है तो इसका मतलब है कि जो घटना है वो असंभव है, क्योंकि अगर कोई असंभव घटना होगी तभी तो वो जितनी बार भी हम प्रयोग करेंगे उसमें घटित ही नहीं होगी। और अगर उसकी प्रायिकता एक आ रही है तो इसका मतलब जितनी भी हम प्रयोग कर रहे हैं उसमें वो ही घटना घटित हो रही है और इसलिए वो ही घटना होगी, उसके सिवा और कोई घटना घटित नहीं हो सकती और ऐसे में हम कहेंगे कि वो एक निश्चित घटना है। इसके बाद हमने देखा कि हमारे पास जो भी घटनाएँ हैं वो दो तरीके की हो सकती हैं। एक है प्रारंभिक घटना और एक उस प्रारंभिक घटना की पूरक घटना। तो अगर हम ये कहें कि हमारे पास कोई घटना प्रारंभिक है तो और उसकी प्रायिकता पीई है तो हम उसकी पूरक घटना पूरक घटना को हम दिखाने के लिए, दर्शाने के लिए ई के ऊपर इस तरह से एक रेखा पढ़ते हैं और इसको हम कहते हैं घटना ई नहीं।
अगर ई का मतलब है घटना होना तो ई बार का मतलब है घटना ना होना। तो इसकी प्रायिकता जो है वो हम निकाल सकते हैं अगर हम एक में से घटना होने की प्रायिकता को घटा दें। और इसी को हम कह सकते हैं कि किसी भी एक प्रारंभिक घटना और उसकी पूरक घटना का जो योगफल है, उसकी प्रायिकता का जो योगफल है वो एक होगा। तो ये एक बहुत ही जरूरी बात है जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है और इसका हम कई बार प्रयोग भी करेंगे। तो एक तो यहाँ पे आपको ये जो है एक कह सकते हैं कि समीका मिल गई और दूसरी समीका ये हो जाएगी कि आपके पास किसी भी एक जो हमारे पास प्रयोग हम कर रहे हैं उसकी जो भी घटनाएं हैं, प्रारंभिक घटनाएं हैं, उन सबका अलग-अलग जो योगफल है प्रायिकता का वो हमारे पास कितना हो जाएगा। मान लीजिए एक घटना है ई और फिर दूसरी घटना हमारे पास आ जाती है, मान लीजिए हम कह रहे हैं उसे एफ, और उसके बाद हम कुछ और घटना कह रहे हैं जी। तो अगर ये सारी प्रारंभिक घटनाएं हैं तो इनका योगफल प्रायिकता का एक आएगा। तो दो हमारे पास जो यहाँ पे बातें ध्यान रखने वाली हैं वो ये कि सारी प्रारंभिक घटनाएं जो एक प्रयोग का हमें परिणाम दे सकती हैं वो उनका अगर हम प्रायिकता का योगफल करेंगे तो एक आएगा, और दूसरा ये कि कोई भी एक घटना और उसकी पूरक घटना की प्रायिकता का योगफल भी एक होता है। तो क्योंकि अब हमें अच्छे से समझ में आ गया कि प्रायिकता के लिए सिर्फ हमारे पास एक ही सूत्र है। प्रायिकता की जो हमारे पास है वो जो मान आएगा उसकी कहाँ से कहाँ तक मान हो सकता है, शून्य असंभव घटना के लिए, एक निश्चित घटना के लिए, और बाकी कोई भी घटना का मान इनके बीच में ही आएगा। उसके बाद में हमारे पास दो तरीके की घटनाएं हैं, प्रारंभिक घटना और उस प्रारंभिक घटना के लिए एक पूरक घटना। एक दिए गए अनुप्रयोग के लिए, अभिप्रयोग के लिए हमारे पास अगर जो भी घटनाएं परिणाम में हो रही हैं उन सबका ही योगफल प्रायिकता का एक होगा, और दी गई एक घटना के लिए जो भी उसकी पूरक घटना है उनके प्रायिकता का योगफल भी एक होगा। तो क्योंकि अब हमें ये बात अच्छे से समझ में आ गई है, चलिए आइए कुछ प्रश्नों का हल करने का प्रयास करें। एक संख्या x दी गई संख्या माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन में से यादृच्छिक चुनी जाती है। X स्क्वायर के मान का चार से कम होने की प्रायिकता ज्ञात करें। तो हमसे क्या प्रश्न पूछा गया है कि आपको x जो है वो इनमें से ही चुनना है और x स्क्वायर जो है वो चार से कम हो, इसकी प्रायिकता क्या है। तो आइए सबसे पहले लिख लेते हैं कि हमको x क्या क्या दिया गया है। तो अगर हम x देखें तो हमारे पास x के मान जो हैं वो है माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो और तीन। और अगर हम x स्क्वायर की बात करें तो वो इनका स्क्वायर, तो माइनस तीन का स्क्वायर नौ, माइनस दो का स्क्वायर चार, माइनस एक का स्क्वायर एक, जीरो का स्क्वायर जीरो, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर नौ हो जाता है।
अब पूछ रहे हैं कि एक्स स्क्वायर के चार होने से चार से कम होने की प्रायिकता ज्ञात करें। तो हमें मालूम है कि किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता हम इस सूत्र से निकाल सकते हैं। और चलिए आइए इस सूत्र का प्रयोग करने के लिए पहले ये जान लें कि, कि कितनी ऐसी घटनाएँ हैं जो कि यहाँ पे घटित हुई कुल संख्या। तो एक दो तीन चार पाँच छह सात। तो हमारे पास हर कितना आ जाएगा? सात आ जाएगा। और इनमें से कौन से ऐसे अभिप्रयोग हैं जिसमें घटना घटित हुई? तो वो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमें देखना है कि एक्स स्क्वायर का जो मान है चार से कम किसमें किसमें है। तो चार से कम एक तो इसमें है, दूसरा इसमें है और तीसरा इसमें है। तो इसलिए हमारे पास जो उत्तर है वो ये आ गया कि प्रायिकता हमारे पास तीन बटे सात होगी। अगर हम ये देखना चाह रहे हैं कि कौन सी यहाँ पे ऐसी संख्या हम चुन सकते हैं जिसके वर्ग का जो मान है वो चार से कम है। तो इन संख्याओं में से आप तीन संख्याएँ चुन सकते हैं जिनके वर्ग का मान चार से कम होगा और टोटल आपके पास संख्याएँ सात थी तो इसलिए प्रायिकता तीन बटे सात आ गई। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। एक यादृच्छिक लीप ईयर में बावन सोमवार हो, इसकी प्रायिकता ज्ञात करें। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इसके लिए हम सबसे पहले ये लिख लेते हैं कि एक लीप ईयर का क्या अर्थ है। तो लीप ईयर जैसा कि हम जानते हैं तो लीप वर्ष में या लीप ईयर में कितने दिन होते हैं? तो लीप ईयर में कुल दिन तो आपको पता है कि एक लीप वर्ष अगर हम लें तो उसमें कुल दिन होते हैं तीन सौ छाछठ। तो ये पूछा जा रहा है कि इसमें बावन सोमवार ही होने चाहिए। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि इन तीन सौ छाछठ दिन में कितने हमारे पास हफ़्ते होंगे। तो अगर हम ये लिखें कि लीप वर्ष में कुल हफ़्ते या कुल वीक्स हम निकालना चाहें तो हमें क्या करना पड़ेगा? तीन सौ छाछठ को सात से भाग देना पड़ेगा। और इसका आशय ये हुआ कि सात पाँच से अगर हम गुणा करेंगे तो पैंतीस और ये सोलह बच गया तो दो। तो हमारे पास बावन पूर्ण हफ़्ते आ जाएँगे। तो बावन पूर्ण हफ़्ते हमारे पास आ गए। और साथ में हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो शेष भी आ गया तो हम इसको कह सकते हैं कि एक लीप ईयर में बावन हफ़्ते और दो दिन शेष बच जाते हैं। तो ये बात पक्की है कि हर लीप ईयर में बावन सोमवार तो होंगे ही। मगर यहाँ पे प्रश्न ये कह रहा है कि बावन ही सोमवार हो, इसका आशय ये हुआ कि इन दो दिनों में से हमारे पास कोई भी सोमवार नहीं होना चाहिए। तो आप प्रश्न समझ पाए? प्रश्न ये कह रहा है कि बावन आपको सोमवार ही मिले, यानी इन दोनों में से कोई भी जो दिन है वो सोमवार ना हो। तो आइए देखते हैं कि ये दो दिन क्या-क्या हो सकते हैं। तो ये दो दिन जो हैं वो हो सकते हैं संडे और मंडे, यानी रविवार और सोमवार। ये दो दिन हो सकते हैं मंडे और ट्यूसडे, ये दो दिन हो सकते हैं ट्यूसडे या वेडनेसडे, ये दो दिन हो सकते हैं वेडनेसडे या फिर थर्सडे, ये दो दिन हो सकते हैं थर्सडे या फिर फ्राइडे, और ये दो दिन हो सकते हैं फ्राइडे या फिर सैटरडे, और या फिर ये दो दिन हो सकते हैं सैटरडे और संडे, और फिर से आपको संडे मंडे वाला ही क्रम मिलने लगेगा। तो आपके पास इन दो दिनों के लिए जो हमारे पास यहाँ पे विकल्प आए वो ये है, और इनमें से कितने विकल्प ऐसे हैं जिसमें आपको सोमवार मिल रहा है, वो ये और ये। तो अगर आपके पास आप चाहते हैं कि बावन ही सोमवार हो तो इन दोनों ही विकल्पों में से कोई भी विकल्प ना हो, और इन दोनों में से कोई भी विकल्प ना हो तो उसके लिए हमारे पास ये पांच जो विकल्प हैं वो सही बैठेंगे। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि सिर्फ बावन हफ्तों के लिए, या फिर कह लें सिर्फ बावन सोमवार हो, इसके लिए हमारे पास कौन से बाकी दो दिन होने चाहिए, इन पांचों में से कोई भी। तो यहाँ पे अभिप्रयोग जो कि हमें घटना घटित कर रही हैं वो पांच हो गए, और पूरे अभिप्रयोग कितने हो गए, सात। तो पांच बटे सात इसकी प्रायिकता आ सकती है अगर हम ये कहना चाहें कि हमारे एक लीप वर्ष में सिर्फ बावन ही सोमवार हो, तिरपन सोमवार ना हो। अगर इन दोनों में से कोई भी विकल्प हो गया तो तिरपन सोमवार हो जाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पे सिर्फ एक बात बता दूं कि अगर प्रश्न में ये पूछा जाए कि एक लीप ईयर में, एक लीप वर्ष में आपको तिरपन सोमवार मिले, तो आप क्या करिए, आप कह दीजिए कि उसकी प्रायिकता हो जाएगी दो बटे सात, क्योंकि बावन सोमवार तो मिल ही रही हैं, साथ में इन दोनों में से अगर कोई भी एक विकल्प पूर्ण हो गया तो आपको तिरपनवा सोमवार भी मिल जाएगा। तो मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।